हेलो फ्रेंड्स, तो आज का हमारा डाउट का क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 55। चलो देख लेते हैं कि क्या पूछा है इस क्वेश्चन में। If P is the momentum of the fastest electron ejected from a metal surface after the irradiation of light having wavelength lambda, then for 1.5 P momentum of the photoelectron the wavelength of the light should be. Assume that kinetic energy of ejected photoelectron to be very high in comparison to work function. ये क्वेश्चन है JEE Main 2019 का। तो चलो इस क्वेश्चन को देखते हैं किस तरह से हम सॉल्व कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, हमें क्या पता है? हमें पता है कि फोटो इलेक्ट्रिक इक्वेशन क्या होती है। फोटो इलेक्ट्रिक इक्वेशन क्या कहती है? फोटो इलेक्ट्रिक इक्वेशन हमें कहती है कि total energy E equals to work function of the metal E naught plus of कुछ Kinetic energy जो कि photo electron eject हो रहा है। ठीक है, हमसे क्या कहा है कि भाई kinetic energy is much much greater than E naught work function के। तो हम यहाँ से क्या कह सकते हैं, जो total given energy is equal to kinetic energy. ठीक है, अब हमें क्या दे रखा है कि भाई हमने क्या किया कि पहला कि हमने Lambda wavelength दी तो उससे हमें पास आया मोमेंटम पी। इसको मैं डिस्कस करने से पहले एक बात और बता दूं कि Kinetic energy होती है हमारे पास one upon two M P square. P क्या है यहाँ पे मोमेंटम है, ये रिलेशन होता है, ये आप इजीली ड्राइव कर सकते हो। नहीं आता ड्राइव करना तो कोई दिक्कत नहीं है, आप इसको आराम से याद भी कर सकते हो। Lambda हमने wavelength दी तो पी हमारे पास क्या है, मोमेंटम है इजेक्ट जो भी इलेक्ट्रॉन का। ठीक है, तो यहाँ से हम देख सकते हैं कि क्या ई ये वाले इक्वेशन में इसको हम यूज करेंगे। ई हमारे पास क्या हो जाएगा, एच सी अपॉन Lambda, इतनी हमने दी थी, इक्वल्स टू Kinetic energy यहाँ से मैं डालूँ तो हाफ ऑफ एम, एम यही रहेगा, पी पी स्क्वायर ही है। पहली इक्वेशन बन गई हमारी। ठीक है, अब हम देखते हैं सेकंड में। सेकंड में हमसे कहा है कि Lambda कुछ नहीं दे रखा, Lambda हमसे पूछा है तो मैंने मान लिया Lambda डैश हमने दी कितनी, अब 1.5 मोमेंटम पी हो गया, 1.5 पी हो गया, मतलब कि इसका डेढ़ गुना। ठीक है, तो यहाँ से फिर से वही ये इक्वेशन हम यूज कर सकते हैं क्योंकि एनर्जी तो Kinetic energy के बराबर है ना। तो एनर्जी कितनी होगी, एनर्जी हो जाएगी H C upon lambda dash हो जाएगी, क्योंकि यार हमने कुछ wavelength मान ली है जो हमें निकालनी है रेशियोज में। 1.5 पी का स्क्वायर होगा, पूरे का स्क्वायर होगा। ठीक है, ये बात ध्यान रखने की यहाँ पे अपॉन टू एम, ये हमारे पास सेकंड इक्वेशन। अब मैं क्या करता हूँ, फर्स्ट डिवाइड सेकंड कर दूं, जैसे ही मैं करता हूँ तो क्या हो जाएगा, H C by H C H C cancel हो जाएगा और Lambda डैश अपॉन Lambda बचेगा, इधर इधर बचेगा टू एम पी स्क्वायर, दोनों से कैंसिल हो जाएगा, इधर बचेगा सिर्फ हमारे पास ये बचेगा, अगर मैं कह सकता हूँ वन अपॉन एक मिनट, ये बचेगा हमारे पास वन पॉइंट फाइव का स्क्वायर पी का स्क्वायर, टू एम से टू एम कैंसिल किया, अभी पी स्क्वायर नहीं किया। ठीक है, ये कंफ्यूजन हो जाएगा कहीं, तो इधर मैं इधर करता हूँ इसे lambda dash upon lambda equals to ये कितना हो जाएगा, फिफ्टीन का स्क्वायर टू टू फाइव पॉइंट दो आगे आ जाएंगे डेसिमल, और P square upon P square, P square से पी स्क्वायर का हो गया कैंसिल आउट। ठीक है भाई, ये बात क्लियर है? हम्म एक मिनट रुकिए कि Lambda डैश मैंने लिया तो Lambda डैश ये ये यहाँ पे है Lambda डैश जब मैंने डिवाइड करेंगे तो ये ऊपर आएगा, ये जब ऊपर चला गया तो ये यहाँ आएगा। यहाँ पे शायद हमसे एक मिस्टेक हो गई, एक मिनट रुकिए। फ्रेंड्स हमने जब ये अपॉन में हम लेंगे तो क्या होगा, Lambda डैश ऊपर आएगा, Lambda यहाँ आएगा और ये क्या होगा, ये रिवर्स होगा। तो यहाँ पे मैं इसको क्या करता हूँ, इसको काटने के बजाय मैं Lambda को Lambda कर देता हूँ, यहाँ पे ये Lambda डैश हो जाएगा। आप जब करोगे ना आराम से इसको डिवाइड तो आपको समझ आ जाएगा कि मैं क्या कह रहा हूँ। यहाँ पे भी ये हट जाएगा और Lambda डैश नीचे आएगा, ठीक है, ये बात क्लियर है। तो यहाँ से हम कह सकते हैं कि Lambda डैश अब मैं रेसिप्रोकल कर देता हूँ अपॉन Lambda इक्वल्स टू क्या हो जाएगा, one upon two point two five, decimal हटाए ऊपर हंड्रेड आ गया, अब किससे ट्वेंटी फाइव से फोर टाइम्स ये जाएगा नाइन टाइम्स। तो यहाँ से मैं कह सकता हूँ कि जो Lambda डैश होगा वो कितना हो जाएगा, four upon nine of lambda. तो हम जब one point five, one point five P मतलब कि डेढ़ गुना देंगे पिछले से, तो हमारे पास जो Lambda होगा वो कितना हो जाएगा आपकी बार, four upon nine times of lambda हो जाएगा, जो पुराना वाला था, ठीक है। तो यही इस क्वेश्चन का आंसर है। क्वेश्चन आपको अच्छे से समझ आ गया होगा और उसका सॉल्यूशन भी। यहाँ पे थोड़ा था ये दिक्कत ही, ये तो डिवाइड वाला ही तो आप आराम से समझ गए होंगे, नहीं समझ आया तो आराम से दोनों इक्वेशंस को एक के नीचे एक डालें, एल एच एस को एक साइड में, आर एच एस को एक साइड में, और जब सॉल्व करेंगे तो आपको यही आएगा। So that's all for the doubt question. इसका ऑप्शन देख लेते हैं कौन सा करेक्ट है, फिर करेंगे वीडियो को एंड। तो अगर मैं ऑप्शन की बात करता हूं तो हमारा आ रहा था फोर अपॉन नाइन Lambda, जो कि सेकंड ऑप्शन है। तो ये डाउट का क्वेश्चन हो चुका है हमारा सॉल्व, तो कर लेते हैं इसको डाउट से आउट। तो ये हो चुका है हमारा आज का question complete. So that's all for the doubt question. इसका सॉल्यूशन आपको मिलेगा डिस्क्रिप्शन में, लिंक दे दूंगा, वहां से आप देख सकते हो और अच्छे से समझ सकते हो। So thank you so much for watching this video, bye bye.